चीते की फूर्ती से विराट कोली ने गेन पर मारा ऐसा जपटा बल्ले बास देखता रह गया। एक हाथ से लपका बवाल कैच जिसे देख छूम उठे जड़े जाओ रोहिन। विराट का ऐसा कैच देख मैदान में होने लगा कोली कोली। वेस्ट इंडीस खिलाब पहले वंडे मैच में भारते टीम के गेन बासों ने कमाल का खेल दिखाया। टोस हार कर पहले बल्ले बासी करनी उतरी कैरीबियाई टीम भारते गेन बासी आकरमन के सामनी सिर्फ 23 ओवर ही टिक पाई और पूरी टीम 114 रन के स्कॉर पर ठेर हो गई। इस दोरान गेन बासी के लावा टीम इने के फिल्डिंग में शानदार रही। खास सोर से विराट कोली ने पारी के 18 ओवर मी जो एक कैच पकड़ा वो काभीले तारीफ था। रसल पारी का ठारो और करनी रविंद्र जड़ेजा ने चोथी गेन पर बल्लेबास रोमारियो शेफ़र्ड को इस तरह चकमा दिया कि उन्हें कुछ समझ रही आया। शेफ़र्ड इससे पहले कुछ समझ पाते ही कि गेंदर उनके बल्ले का किनारा लेते हुए दूसरे स्लिप में खड़े विराट कोली की तरफ चली। हाला कि कोली के लिए कैच बिलकुल भी आसान नहीं था, उन्होंने अपनी दाईयों और छुक का डाइव लगाते हुए कैच लपक लिया। विराट कोली ने जिस फुर्ती के साथ कैच को लपका, उसकी खूब तारीफ हो रही है। सोशल मीडिया पर इस कैच को वीडियो भी वाइरल है, आपको बता दी कि विराट कोली ना सिर्फ भारत की बलकि दुनिया के सबसे फिट खिलाडियों में से एक है, फिल्डिंग में शायद ही कभी ऐसा देखने को मिलता है कि उनसे गेन मिस होती हो, फिर कैच कैसे छूटता टीम इड़े के लिए गेन बाजे में कुल्दीप यादाओ और रविंद्र जड़े जड़े जने वेस्टेंडी इसके बले बाजों को खूप पानी पिलाया, इन दोनों की फिरकी में कैरीबिया एक जलट्टू की तरह नास्ते न अदर आया, कुल्दीप यादाओ ने सिर् चार विगेट लिए, वहीं रविद्र जड़े जड़े जने चार वर में तीन विगेट हासिल किये, इसके अलावा हार्दिक पांडिया, मुकेश कुमार और शार्दूर ठाकूर के खाते में भी एक एक विगेट आया, पस्टिड़े इखलाब पहले बंडे मैज में टीम इ के लिए साथ वे नंबर पर आये, भारत के लिए सबसे आधिक इशान किशन ने 52 रणों की पारी खेली, उसके अलावा सूर्य कुमार यादव ने 19 रण, रविंद्र जड़ेजान ने 16 रण, और रोईश शर्मा ने 12 रण बनाये, और टीम इड़ेस मैच को 5 विगेट से जी कीजी और जुड़े रखिए हेडलाइन से स्पोर्स के साथ